तो Hello friends, welcome back to another new video. तो फाइनल गाइज MHT-CET के जो Admit Card है वो अब रिलीज़ हो चुके हैं एंड इस वीडियो में गाइज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अपना जो Admit Card है वो फिल करना है, कैसे फोटो स्टिक करना है, कैसे फोटो के ऊपर सिग्नेचर करना है, इसके अलावा कौन सी चीज़ें अभी फिल करना है, कौन सी चीज़ें हमें एग्जामिनेशन सेंटर पर फिल करना है, ये सब कुछ हम इस वीडियो में जो है वो देखेंगे। एंड काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है वो इसमें मिस्टेक करते हैं, जिसकी वजह से गाइज उन्हें एग्जामिनेशन सेंटर पर जब वो जाते हैं एग्जाम के दिन तो प्रॉब्लम आता है या फिर उन्हें एंट्री जो है वो भी नहीं मिलती है। तो वो क्यों होता है एंड कैसे उसके आप टैकल कर सकते हो, अवॉइड कर सकते हो, वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि आपको ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए। तो आपका जो Admit Card है गाइस वो आपको कुछ इस टाइप से जो है वो दिखने को मिल जाएगा। अभी PCB ग्रुप के Admit Card जो है वो रिलीज हुआ है, पीसीएम के भी जो है वो जल्दी आ जाएंगे एंड उसके लिए भी आप सेम जो चीज़ है वो फॉलो करना, तो आपको कोई भी जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट आपको अपना पूरा जो Admit Card है वो अच्छे से चेक करना है, देखना है कि आपके नाम में कोई स्पेलिंग मिस्टेक है या फिर नहीं है, रोल नंबर देखना है, डेट ऑफ बर्थ में कोई मिस्टेक है या फिर नहीं, ये भी चेक कर लेना। इसके अलावा फिर आपको यहाँ पे ग्रुप वगैरह जो है वो देखने को मिलेगा, तो ये चेक करना। बट नाम एंड अपना जो डेट ऑफ बर्थ है ये अच्छे से चेक करना। अगर इसमें कोई भी मिस्टेक है तो फिर आपको अंडरटेकिंग फॉर्म जो है वो भरना होगा एंड यहाँ पे आपको जो जेंडर है वो भी जो है वो चेक कर लेना, ठीक है। अगर यहाँ पे सारी चीज़ें सही है तो बहुत बढ़िया, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट अगर यहाँ पे आपको स्पेलिंग मिस्टेक या फिर डेट ऑफ बर्थ में कुछ मिस्टेक देखने को मिलती है तो फिर गाइज आपको अंडरटेकिंग फॉर्म भरना पड़ेगा, because नाम की स्पेलिंग में मिस्टेक या फिर डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक नहीं रहना चाहिए। अगर मिस्टेक है तो यहाँ पे आपको इसी Admit Card में अंडरटेकिंग का एक जो फॉर्म है वो मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करके वो फॉर्म जो है वो फिल करके रखना एंड फिर वो आपको जो है वो सेंटर पे लेके जाना पड़ेगा। अगर इसके ऊपर और डिटेल में जानना होगा तो बता देना कमेंट्स में, मैं अंडरटेकिंग के ऊपर एक अलग सा वीडियो जो है वो बना दूंगा, ठीक है। अगर आपकी इसमें मिस्टेक नहीं है तो कोई टेंशन नहीं है, फिर आपको अंडरटेकिंग कुछ भी भरने की जो है वो ज़रूरत नहीं है, बस Admit Card जो है वो लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट्स का ये रहता है कि जो हमारा Admit Card है उसका जो प्रिंट है वो हम कौन सा निकालें, ब्लैक एंड वाइट निकालें या फिर कलर प्रिंट निकालें। तो इसमें गाइज मैं आपको एक सजेशन दूंगा। सबसे पहले तो देखो कोई भी ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि कलर ही निकालना है या फिर ब्लैक एंड वाइट जो है वो नहीं निकालना है, आप कोई भी निकाल सकते हो। बट अकॉर्डिंग टू जैसे चीज़ें जाती है तो मैं आपको यही बोलूँगा कि यार कलर प्रिंट जो है वो आप निकालो, because जब आप कलर प्रिंट निकालोगे तो आपकी जो फोटो है वो सही से आपको जब वो देखने को मिलेगी। जैसे अभी आप देख सकते हो इसमें थोड़े ब्लैक क्लॉथ्स है, तो अगर मैं ब्लैक एंड वाइट निकालूंगा तो ये पूरा जो है वो ब्लैक हो जाएगा, ब्लैक साइड पीछे वाला साइड ये, तो फोटो जो है वो सही से जो है वो दिखता नहीं है। एंड अगर आपका फोटो पहले से ही ब्लर है उसमें भी ब्लैक एंड वाइट निकालते हो तो फिर बहुत अच्छा जो है वो नहीं दिखता है। तो अगर आपके आसपास कलर प्रिंट अवेलेबल है तो अपना Admit Card का कलर प्रिंट निकालो, जिसमें चीज़ें जो है वो सही दिखती है एंड फोटो भी अच्छी दिखती है। अगर रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, ब्लैक एंड वाइट ही निकाल सकते हो तो वो भी निकालो, चलेगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम जो है वो नहीं होगा, ठीक है।
तो सबसे पहले गाइस मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको जो है वो फोटो स्टिक करना है। तो आपका Admit card ऐसा रहेगा जिसमें यहाँ पे आपकी जो है वो फोटो रहेगी एंड यहाँ पे आपका जो है वो सिग्नेचर रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपना Admit card का जो प्रिंट है वो निकालना है। प्रिंट निकालने के बाद गाइस यहाँ पे आपको जो है वो फोटो स्टिक करने का जो है वो ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो इस बॉक्स में आपको अपना जो फोटो है वो स्टिक कर देना है, ठीक है। फोटो अब कौन सा स्टिक करना है, ऐसा अगर जो ऊपर वाला फ़ोटो है वो अगर आपका जो रिसेंट फ़ोटो होगा जिसमें आप पहचान में आ रहे हो कि ये स्टूडेंट यही है, तो अगर ऐसा फ़ोटो आपने अपलोड किया होगा तो सेम फ़ोटो आप यहाँ पे जो है वो स्टिक कर सकते हो, ठीक है। अब कुछ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो अपने दस साल बारह साल वाले एज की फ़ोटो जो है वो यहाँ पे डाल देते हैं, जिससे जो है वो पहचान में नहीं आते। तो अगर ऐसा होगा आपके इसमें तो जो भी रिसेंट फ़ोटो आपका होगा वो आप यहाँ पे जो है वो स्टिक कर सकते हो, या फिर जो फ़ोटो यहाँ पे आपने जो है वो अपलोड किया था सेम फ़ोटो यहाँ पे जो है वो लगा दो। सबसे बेस्ट एंड सबसे सेफेस्ट ऑप्शन यही रहता है कि जो यहाँ पे हमारा फ़ोटो है वो यहाँ पे हम जो है वो स्टिक कर दे, ठीक है। तो अगर कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनके पास एक ही फ़ोटो बचा होगा जो कि अपलोड कर दिया होगा और उसके बाद फ़ोटो ही नहीं बचा है, तो यहाँ पे आप डिफरेंट फ़ोटो भी जो है वो चिपका सकते हो। बस मेन चीज़ ये है कि आप समझ में आने चाहिए कि ऊपर वाला स्टूडेंट भी वही है एंड नीचे वाला स्टूडेंट भी जो है वो वही है, बस, ठीक है। यही इंपॉर्टेंट है। बाकी फ़ोटो कोई भी स्टिक कर सकते हो। सबसे सेफर ऑप्शन है कि जो ऊपर वाला है वही आप जो है वो नीचे चिपका दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फ़ोटो स्टिक करने का। साथ ही में यहाँ पे ये भी लिखा है कि क्रॉस में इसके ऊपर जो है वो हमें सिग्नेचर करना है, ठीक है। तो क्रॉस में सिग्नेचर कैसे करेंगे, सबसे पहले तो फोटो मैंने यहाँ पे जो है वो चिपका दिया, तो कुछ इस टाइप से जो है वो देखने को हमें मिल जाएगा, ठीक है। अब ये फोटो स्टिक करने के बाद यहाँ पे हमें सिग्नेचर करना है। सिग्नेचर करने के लिए गाइज आपको क्रॉस में सिग्नेचर करना है। तो आधा आपका जो सिग्नेचर है गाइज, ये सपोज करते हैं कि यहाँ पे एक बॉक्स है, ठीक है, आधा सिग्नेचर आपका जो है वो बॉक्स के अंदर मतलब फ़ोटो के ऊपर जो है वो होना चाहिए एंड आधा सिग्नेचर जो है वो आपका पेपर जो आप आप प्रिंट निकालोगे उसके ऊपर जो है वो होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्रॉस में जो है वो सिग्नेचर करना है जैसे यहाँ पे बोला हुआ है, ठीक है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आएगा कि मेरा जो पेन है वो चल ही नहीं रहा है फोटो पे, तो धीरे धीरे करो हो जाएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम जो है वो नहीं आएगा, ठीक है। तो इस टाइप से आपको जो है वो करना है एंड प्रिंट निकाल के फिजिकल फ़ोटो चिपकाना है, ना कि वर्चुअली एडिट करके एंड पूरा प्रिंट निकालो, ऐसा मत करना, ठीक है। पहले प्रिंट निकालना, फिर इसके ऊपर फिजिकल फ़ोटो चिपकाना, फिर उसके ऊपर जो है वो ऐसा सिग्नेचर करना, ठीक है। मैं बस आपको डेमो दिखा रहा हूँ एडिटिंग करके, ठीक है। तो ऐसा आपका जो है वो होना चाहिए। एंड फिर गाइज इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन जो है वो मिलेंगे, candidate signature and invigilator signature. तो यहाँ पे क्लियरली लिखा है to be signed in front of invigilator, तो घर से सिग्नेचर करके मत जाना, कोई ज़रूरत नहीं है, नहीं तो फिर वहाँ पे आपको फिर से Admit card दूसरा जो है वो प्रिंट निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो सिग्नेचर है ये यहाँ पे वहाँ पे आपको जो सेंटर है वहाँ पे जाके जो है वो करना पड़ेगा। एंड ये इन्विजिलेटर सिग्नेचर जो है वो वहाँ पे जो भी इन्विजिलेटर रहेगा वो जो है वो यहाँ पे सिग्नेचर करेंगे। तो ये दोनों जो बॉक्स है वो आपके खाली रहेंगे। जब आप कॉलेज में जाओगे एडमिशन ये करने, एग्जामिनेशन देने, तो उस टाइम ये जो है वो फिल किया जाएगा उनके साइड से, ठीक है। हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, हमें बस फोटो चिपकाना है एंड यहाँ पे जो है वो सिग्नेचर क्रॉस में जो है वो करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो देखने को आपको जो है वो मिल जाएगा, ठीक है।
इसके अलावा गाइस जो पीडब्ल्यूडी में स्टूडेंट्स आते हैं, फिजिकली डिसेबल्ड स्टूडेंट्स, उनका अगर अगर उसमें अगर आप आते हो तो उनके लिए कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें रहती है, तो यहाँ पे उसके लिए डिक्लेरेशन का लिंक दिया था, अगर आपने उसके लिए अप्लाई किया तो वो आप भर सकते हो। बाकी अगर आपके Admit card में कोई भी मिस्टेक नहीं है तो इससे ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस प्रिंट निकालो, फोटो चिपकाओ, सिग्नेचर करो, रख दो। वैसे जिस दिन एग्जामिनेशन रहेगी उस दिन Admit card लेके जाना, साथ ही में आप एक जो आईडी प्रूफ है वो हमें लेके जाना पड़ता है। तो यहाँ पे बताया जाता है कि इसकी जब भी आप सेंटर पे जाओगे तो आपको एक साथ में आईडी प्रूफ जो है वो कैरी करना पड़ता है, चाहे वो कुछ भी हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है, बट आपकी जो एज है उसमें हो सकता है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स के पास आधार कार्ड हो, तो आधार कार्ड का गाइस ओरिजिनल कॉपी लेके जाना पड़ता है, ना कि जेरोक्स। तो ये याद रखना, आधार कार्ड का ओरिजिनल कॉपी प्लस आपका ये Admit card, ठीक है, ये दो चीज़ें ही आपको जो है वो लगती है। इसके अलावा और कुछ जो है वो आपको सेंटर पे लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। मैक्स टू मैक्स एक और पेन वगैरह जो है वो कैरी कर सकते हो। तो इन तीन चीज़ों में आपका जो है वो सब कुछ हो जाएगा एंड कोई भी प्रॉब्लम आपको जो है वो नहीं आएगा, ठीक है। बाकी प्रॉब्लम उनका आ सकता है जिनके Admit card में मिस्टेक्स है, तो मैंने बता दिया कि अंडरटेकिंग फॉर्म आपको जो है वो भरना पड़ेगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे भरना है तो कमेंट्स में बता दो भर भर के कि ये ये प्रॉब्लम आ रहा है, अंडरटेकिंग वगैरह ये मिस्टेक है, तो मैं डिटेल वीडियो में बना बना के बता दूंगा कि कैसे अंडरटेकिंग फॉर्म भरना है एंड किस तरीके से आप अपनी जो मिस्टेक्स है वो सही कर सकते हो, ठीक है। बाकी तो मैंने सारी जो चीज़ है वो बता दी है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम होगा तो आप पूछ सकते हो मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर कमेंट सेक्शन में। इसके अलावा अगर आपको पीसीएम ग्रुप के आपको अगर मॉक टेस्ट वगैरह चाहिए तो वो भी ले सकते हो। PCB ग्रुप के भी मॉक टेस्ट हमने जो है वो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप जो है वो लेके अपनी जो प्रैक्टिस है वो कर सकते हो। एंड ट्राई करो गाइस कि जितना अच्छा स्कोर हो सकता है उतना अच्छा स्कोर करो, because competition her time जो है वो बढ़ते ही जा रहा है एंड जब तक आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा तब तक आपको अच्छे प्लेसमेंट जो है वो मिलने के चांसेस रहेंगे। तो अभी आपके पास चांस है, एग्जाम देने के बाद गाइज ये सारी चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है, फिर जो भी रिजल्ट लगेगा उसके बेसिस पर आपको जो है वो एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ट्राई करो, जितना अच्छा होता है उतना स्कोर करो। बाकी all the best from my side, कुछ भी होगा तो ज़रूर पूछना, मैं ज़रूर ट्राई करूंगा कि आपके क्वेश्चन सॉल्व करूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं गाइस ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।